तो इस चैप्टर की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ से हमारा पिछला चैप्टर खत्म हुआ था। हमें दिखाया जाता है इस पर्सन को जो कि दरअसल विंग जी का फ्रेंड है। और वैसे हाँ, इसका एक बार एनकाउंटर लिन के साथ भी हो चुका है, बट इसका नाम जो कि मैंने आपसे पूछा था, बट मैंने कई बार कमेंट को चेक किया, बट वहाँ पर कोई भी ऐसा कमेंट नहीं था जिसके बारे में मैं बता सकूँ कि आप सब में से किसी ने भी इसका नाम गेस किया है। तो बस इसी वजह से मुझे इसका नाम नहीं पता। लेकिन फिर उसके बाद मैंने पास्ट में कॉमिक को दोबारा से रीड किया जहाँ पर मुझे पता चला, मेरा मतलब मैंने पूरी कॉमिक को नहीं रीड किया बल्कि उसी चैप्टर को रीड किया जहाँ पर लिन और ये पर्सन आपस में एक दूसरे से मिले थे और ये मेरा मतलब इस पर्सन का नाम गाओ है। जिसके बाद हम देखते हैं विंग को जो कि वहाँ पर गाओ को देखकर दौड़कर उनके पास जाने लगता है और वो कहता है कि मैं आपसे मिलने ही वाला था और मैंने इसके बारे में काफ़ी टाइम से ही सोच रखा था, लेकिन मुझे लगा कि मुझे आपसे ऐसे ही पर्सनली नहीं मिलना चाहिए, इसलिए मैंने आज यहाँ पर सभी के साथ आपको ही बुला लिया था कि आप भी थोड़ा इंजॉय कर सकें। लेकिन तभी हम देखते हैं गाओ को जो कि कहीं पर देखने लगता है काफ़ी ज़्यादा हैरानी के साथ। जिसके बाद हम देखते हैं कि गाओ वहाँ पर किसी और को नहीं बल्कि डायरेक्टर ली को देख रहा था। जिसके बाद गाओ डायरेक्टर ली से हंसकर कहता है कि सिस्टर इन लॉ आप और यहाँ पर आखिरकार आप और यहाँ पर कर क्या रही हैं। जिस पर हम देखते हैं डायरेक्टर ली को जो कि गुस्से में कहती हैं कि तुम्हारा मतलब क्या था इस चीज़ पर। तभी वहाँ पर जो कि वहाँ पर हंसते हुए कहता है कि डायरेक्टर ली प्लीज़ इस बात को गलत मत समझ लीजिएगा, वैसे भी ये मेरा एक फ्रेंड है और हाँ वैसे भी इसने हमें एक साथ देखा ना तो इसे गलती से लग गया होगा कि आप यहाँ पर मेरी वाइफ हैं, तो बस इसे थोड़ी सी ना गलत फहमी हो गई थी, तो प्लीज़ इस चीज़ के लिए माफ़ कर दीजिएगा, मेरा दोस्त थोड़ा सा पागल है। जिस पर हम गाँव को देखते हैं जो कि इस बात को सुनकर काफी हैरान था और वो कहता है अपने मन के अंदर आखिरकार ये किस तरीके की पागल वाली बातें कर रहा है। और मुझे कब लगने लग गया कि डायरेक्टर ली आखिरकार इस जैसे गधे को डेट कर रही हैं। तभी हम देखते हैं मिस्टर गाओ को जो इस मिसअंडरस्टैंडिंग को ठीक करने के लिए कहता है विंग जी से गुस्से में कि ओए क्या तुमने अपने फेस को भी कभी शीशे के अंदर देखा है, वो कितना ज़्यादा घटिया दिखाई देता है और तुम्हें क्या लगता है कि मुझे कभी ऐसा भी लगेगा कि तुम्हें इतनी अच्छी लड़की भी मिल सकती है? कभी नहीं, तुम जैसे स्किनी पर्सन को तो बिल्कुल भी नहीं। और वैसे भी मैंने इन्हें सिस्टर इन लॉ कहा क्योंकि यहाँ पर मुझे लगा था कि मिस्टर लिन इन्हें डेट कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बड़े बड़े बिजनेसेस को छोड़कर यहाँ पर एक घटिया सी डॉक्टर की जॉब कर रहे हैं। ये क्या कितना ज़्यादा शर्मनाक है उनके लिए, और इसके बावजूद भी उनकी सैलरी इससे जितनी भी होगी ना वो तो इनके बिजनेस के आगे बहुत ज़्यादा कम है। तो मुझे बस ऐसा लगा था कि वो डायरेक्टर ली को पसंद करते हैं इसलिए वो ये सब कर रहे हैं। और हम देखते हैं कि लिन के बारे में जानकर वहाँ पर खड़े हुए सारे के सारे लोगों के मुंह खुले रह जाते हैं। जहाँ पर विंग को देखते हैं जो कि हैरानी के साथ कहता है कि आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है, वो एक बड़ा बिजनेसमैन है, लेकिन अगर वो एक बड़ा बिजनेसमैन है तो वहाँ पर इतनी छोटी सी जॉब क्यों कर रहा है डॉक्टरी के अंदर, क्योंकि बिजनेस के अंदर बहुत सारा पैसा होता है और अगर वो चाहता तो वहाँ पर पूरे हुनसुक हॉस्पिटल को ही अपने अंडर कर सकता था। तो आखिरकार उसने एक नॉर्मल डॉक्टर बनने का डिसाइड ही क्यों किया? मुझे लगता है कि तुम्हें साथ कोई गलतफहमी हुई होगी। जिस पर मिस्टर गाओ आगे आते हैं और वो कहते हैं कि क्या कहा तुमने कि मुझे कोई गलतफहमी हुई होगी, क्या तुम यहाँ पर कहना चाहते हो कि मुझे किसी पर्सन को समझने की समझ नहीं है और मैं क्या कोई बेवकूफ़ हूँ? अगर तुम्हें ऐसा लगता है ना तो मेरे पास तुम्हारी बात का कोई भी जवाब नहीं है कि आखिरकार उन्होंने एक डॉक्टर बनना ही क्यों डिसाइड किया। बट क्या तुम्हें पता है कि तुम जिस जगह पर खड़े हुए हो ये वैंग जियांग टर्मिनल, इसका वह सीक्रेट बॉस जिसके बारे में सभी ने बस सुन रखा है और अभी तक किसी ने देखा नहीं है, और जिसने कि एक बिलियन का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है यहाँ पर ना वो कोई और नहीं बल्कि मिस्टर लिन है। और इस वैंग जियांग टर्मिनल के अलावा उनकी काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे कि पेंसुलम होटल भी उन्हीं की प्रॉपर्टी है और इसके अलावा वो जहाँ पर रहते हैं जोंगहाई की सबसे महँगी बिल्डिंग क्यूसू पैलेस, वह भी किसी और की नहीं बल्कि मिस्टर लिन की ही है। और हम देखते हैं कि इस बात को सुनकर सभी की सभी लड़कियाँ बस लिन की तरफ़ ही देखने लगती हैं और क्यूसिंग यहाँ पर हैरानी के साथ लिन से कहती है कि मिस्टर लिन, मुझे यकीन नहीं था कि आप इतने ज़्यादा अमीर पर्सन होंगे और यहाँ पर आपके पास इतनी ज़्यादा बड़ी प्रॉपर्टी भी होगी। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि लिन गाँव के पास जाता है और वो गाँव से कहता है कि चलो अब इन सारी बातों को यहीं पर ख़त्म करते हैं और अब यहाँ से लीव लेते हैं। और वैसे भी जैसा कि डिसाइड हुआ था कि हम लोग सी के अंदर जाने वाले हैं घूमने के लिए, तो मुझे लगता है कि अब हमें वहीं पर चलना चाहिए। जिस पर हमें दिखाया जाता है मिस्टर गाओ को, जो कि वहाँ पर लिन से कहने लगता है कि मिस्टर लिन, मुझे आपसे ये बात कहने में थोड़ा अजीब तो लग रहा है, लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि सिस्टर इन लॉ भी यहीं पर है और आपका बेस्ट फ्रेंड भी यहीं पर है, तो क्या आप इसके लिए प्लीज़ यहाँ पर एक बहुत बड़ी बोट को मंगा सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर थोड़ी सी सैर के लिए बस एक पूरा क्रूज से भी बुक करना चाहता हूँ। हाँ, लेकिन अगर आपको इससे कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं छोटी सी बोट से भी काम चला लूँगा। जिस पर लिन गहरी सी सांस लेते हुए कहता है कि अगर तुम चाहते हो तो ठीक है, मैं यहाँ पर एक बड़ी सी बोट मंगा लूँगा, बट बार बार उन्हें सिस्टर इन लॉ कहना बंद करो, आखिरकार तुम उन्हें इस तरीके से कितना ह्यूमिलेट करोगे। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि लिन एक फ़ोन कॉल करता है और उसके थोड़ी देर बाद वहाँ पर पूरा का पूरा एक क्रूज शिप ही आ जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पर खड़े हुए सारे के सारे लोग वहाँ पर क्रूज शिप को देखकर काफ़ी ज़्यादा ही हैरान थे, बस आगे के उन दोनों पर्सन को छोड़कर, क्योंकि लिन तो पहले से ही अपनी असलियत के बारे में जानता था और वहाँ पर मिस्टर गाओ भी लिन के बारे में जानते थे। लेकिन जिन लोगों को अभी भी इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था, वह इस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा हैरान थे। जिसके बाद वह सभी क्रूज शिप के अंदर ही चढ़ने लगते हैं। तभी हम देखते हैं कि क्यू सिंह वहाँ से जाते हुए डायरेक्टर विंग से कहती है कि आखिरकार डायरेक्टर विंग जी, आप आखिरकार क्यों नहीं आ रहे हमारे साथ। जहाँ पर विंग जी इस बात को सुनकर काफ़ी ज़्यादा ही हैरान था, लेकिन उसने यहाँ पर इतनी सारी प्रॉब्लम जो लिन के साथ खड़ी कर दी है, इसलिए वो वहाँ पर डर रहा था जाने से। और उसके बाद वो बहाना बनाते हुए कहता है क्यू सिंह से कि वैसे मैंने पहले कहा नहीं था कि यहाँ पर कोई होना चाहिए जो आप सभी के सामानों का ख्याल रख सके, तो मैं हूँ ना, मैं इन सारी चीज़ों का ख्याल रख लूँगा। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है क्रूज शिप की लग्जीरियस लाइफ को, जहाँ पर काफ़ी सारी खाने की चीज़ें अच्छी अच्छी थी और वहाँ पर बैठने के लिए जगह भी काफ़ी ज़्यादा ही लग्जरी दिख रही थी। और हम देखते हैं कि इस चीज़ को देखकर वह सभी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी। लेकिन दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है डायरेक्टर ली को, जो कि उन सभी लड़कियों की बजाय वहाँ पर पानी के अलग ही मजे ले रही थी, जहाँ पर डायरेक्टर ली समुद्र के नज़ारों का मजा लेते हुए वहाँ पर पूरा टाइटैनिक वाला सीन क्रिएट कर रही थी। बस थोड़ा सा मेन कैरेक्टर की कमी थी, जो कि लिन वहाँ पर खुद ही आकर पूरा कर देता है। और वो वहाँ पर आने के बाद डायरेक्टर ली से कहता है कि यहाँ पर बोट के नीचे काफ़ी सारे इक्विपमेंट्स हैं, वो अभी डाइविंग के, तो क्या हम लोग डाइविंग करने के लिए चलें बोट पर। जिस पर डायरेक्टर ली कहती है कि हाँ वैसे भी ये मेरा फर्स्ट टाइम है, लेकिन मैं इस चीज़ को करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, तो चले चलते हैं। जिस पर लिन थोड़ा सा रोमांटिक अंदाज में कहता है डायरेक्टर ली से कि ठीक है, मैं आज आपकी पहली डाइविंग को ही काफ़ी ज़्यादा ही मज़ेदार बना दूंगा। वैसे मेरी तरह नहीं बल्कि थोड़ा रोमांटिक अंदाज में, मैंने तो वैसे ही कह दिया। और हम देखते हैं कि डायरेक्टर ली पास्ट के बारे में सोचते हुए लिन को देखकर ब्लश करने लगती हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है डायरेक्टर ली को, जो कि वहाँ पर ड्राइविंग के इक्विपमेंट को पहन रही थी। जिसके बाद हम देखते हैं लिन को, जो कि वहाँ पर डायरेक्टर ली से पूछता है कि क्या आप तैयार है डाइविंग के लिए। जिस पर डायरेक्टर ली जैसे ही हमें रिप्लाई करती है, लिन उनका तुरंत ही एडवांटेज लेते हुए अपनी आंखों को बंद कर कर सीधा ही डाइव मार देता है उतनी ऊंचाई से।
जिस पर डायरेक्टर ली तो एकदम डर ही चुकी थी और वो अपने मन के अंदर कहती है कि चल क्या रहा है, क्या मैं यहाँ से गिरने वाली हूँ। लेकिन अगले ही पल हम देखते हैं डायरेक्टर ली को जो कि पानी के अंदर थी, लेकिन वो अभी भी डरी हुई थी और वो अपने मन के अंदर कहती है कि क्या मैं यहाँ पर पानी के अंदर डूब रही हूँ। जिस पर लिन डायरेक्टर ली से कहता है कि आप यहाँ पर अपनी आंखों को खोल सकती हैं, हमने यहाँ पर एक परफेक्ट डाइव किया है। जिसके बाद हम देखते हैं लिन और डायरेक्टर ली को जो कि वहाँ पर पानी के काफ़ी ज़्यादा ही गहराई में थे। लेकिन तभी हम देखते हैं समुद्र के अंदर लहरों का एक छोटा सा सैलाब आता है जो कि कुछ ही ये वाला कांड करता है। मतलब डायरेक्टर ली तो उस सैलाब से डरी गई थी, बट उनका वो जो स्विमिंग का अपर पार्ट होता है ना, जो कि चेस्ट के पास पहना जाता है, वो अभी खुल चुका था और डायरेक्टर इस बारे में लिन को बताने लगती हैं। जिस पर हम लिन को देखते हैं जो कि वापस से उसे फिक्स करने लगता है। जिसके बाद हमें कुछ दो चार ऐसी फोटोज़ को भी दिखाया जाता है। यहाँ पर डायरेक्टर ली अपने मन के अंदर कह रही होती हैं कि बाकी लड़कों की तरह नहीं है, अभी ये मेरा एडवांटेज भी ले सकता था, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया। क्या बाहर जो बातें हो रही थी क्या वो सच थी? क्या लिन ने हॉस्पिटल को बस मेरी वजह से ही ज्वाइन किया है? जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि लिन डायरेक्टर ली को पानी से लेकर बाहर आ चुका होता है, जहाँ पर हम क्यूसिंग को देखते हैं जो कि कुछ इस तरीके के विचारों के साथ लगी हुई थी कि ऐसे लग्जीरियस बोट के ऊपर इतना लग्जीरियस खाना रोज रोज नहीं मिलता, जितना मिले उतना खा लो। लेकिन तभी उसकी नज़र हल्की सी डायरेक्टर ली और लिन के ऊपर पड़ती है, जहाँ पर वो डायरेक्टर ली के इतने रेड फेस को देखकर कहती है कि आप दोनों के बीच में क्या कुछ हो चुका है क्या, जो आपका फेस इतना ज़्यादा रेड है। जिस पर डायरेक्टर ली कहती हैं कि और क्या, ये लिटिल बेवकूफ़ यहाँ पर मेरे को डाइविंग कराने के लिए ले गया था। जिसके बाद वो सीन वहीं पर कट हो जाता है और हमें दिखाया जाता है लिन को जो कि वहाँ पर गाँव से बात कर रहा था और वो गाँव से कहता है कि तो फिर तुम्हारे काम के बारे में सारी चीज़ें कैसे चल रही है। जिस पर गाँव कहता है कि ज़्यादा कुछ नहीं, और वैसे भी आज मेरा सुबह के वक्त कोई भी काम नहीं था और मुझे शाम के वक्त ही सारी चीज़ों को मैनेज करना है, एक इंटरव्यू देना है और किसी को पिक करने के लिए जाना है। और वो कोई गेस्ट वगैरह नहीं है, बल्कि एक बिगड़ा हुआ अमीर इंसान है जो कि यहाँ पर घूमने के लिए आ रहा है और ज़्यादा कुछ नहीं, वो सुबह तक चला जाएगा ना इसी वजह से। जिसके बाद में दिखाया जाता है कि वो सभी बोट के मजे लेकर आ ही रहे होते हैं, तभी वहाँ पर बिंगजी की नज़र भी उनके ऊपर पड़ जाती है और वह उन सभी से कहता है कि आखिरकार तुम लोग आ ही गए यहाँ पर और डायरेक्टली आपने वहाँ पर किन किन चीज़ों को बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। जिस पर खुशी कहने लगती है कि हम सबको तो इस चीज़ का मौका भी नहीं मिला और यहाँ पर डायरेक्टर ली ने तो सिर्फ लिन के साथ उस डाइविंग को ही बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। मैंने देखा था कि जब डायरेक्टर डाइविंग कर कर आ रही थी ना, तब उनका पूरा फेस वहाँ पर शर्म के मारे पूरा लाल हो चुका था। जिस पर लिन यह देखकर अपने मन के अंदर कहता है कि क्या ये लड़की कुछ बातों को अपने पेट के अंदर ही नहीं रख सकती। और दूसरी तरफ हम देखते हैं विंगजी को, जिसे इन सारी बातों को सुनकर बहुत बड़ा शौक लग चुका था और वो अपने मन के अंदर कहता है कि वह दोनों डाइविंग के अंदर गए थे, वो भी अकेले। आखिरकार वहाँ पर ऐसा क्या हुआ था जो कि डायरेक्टली वहाँ से आने के बाद काफ़ी ज़्यादा ही शर्मा रही थी। तभी लिन घबराते हुए विंगजी से कहता है कि तुम इतने ज़्यादा परेशान मत हो, मैंने वहाँ पर कुछ ज़्यादा नहीं किया था, मैं तो बस थोड़ी देर के लिए डायरेक्टर ली को वहाँ पर डाइविंग कराने के लिए ही ले गया था और ज़्यादा कुछ नहीं हुआ था वहाँ पर। जिस पर हम विंगजी को देखते हैं जो कि एक कोने में रो रहा था और अपने मन के अंदर कहता है कि आखिरकार मेरी बचपन की दोस्त चली गई मेरे हाथों से और मैंने कितनी सारी मेहनत की उसके इतना ज़्यादा करीब आने की, लेकिन मैं कभी उसके टेस्ट को समझ ही नहीं पाया। अगर मुझे पता होता ना कि उसे हैंडसम लड़के ज़्यादा ही पसंद है ना, तो मैं यहाँ पर पैसों से ज़्यादा अपने फेस पर ध्यान देता। जहाँ पर हमें डायरेक्टर ली को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर सभी को कह रही होती हैं कि सभी मेरी बात को सुनो और यहाँ पर तैयार हो जाओ, मैंने तुम लोगों को यहाँ पर बस आधे ही दिन की छुट्टी दी थी और वो खत्म हो चुकी है, तो अब जल्दी से सब लोग हॉस्पिटल के अंदर मिलो। जिसके बाद वो लिन से कहती है कि तुम मेरे साथ चलो और जल्दी से अपने कपड़ों को चेंज कर कर मुझे तुमसे थोड़ी सी ज़रूरी बात करनी है एक ऑपरेशन के विषय में जो कि कल होने वाला है। जिस पर लिन कहता है कि ठीक है, मैं अभी इसे चेंज कर कर हॉस्पिटल के बाहर मिलता हूँ। जिसके बाद इस चैप्टर का एंड यहीं पर ही होता है।